Hello everyone, welcome to Magnet Brains. पिछले Video में हमने देखा था कि ऑल्टरनेट डिलीवरी चैनल्स क्या होते हैं। इस Video में हम देखने वाले हैं JAIIB का पहला paper principle and practices of banking का module C banking technology का topic data communication network and EFT systems. तो आइए शुरू करते हैं। अब EFT सिस्टम समझने से पहले हम समझ लेते हैं कि EFT एक्चुअल में होता क्या है। Simply it is electronic funds transfer. जो भी आप पैसा एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ट्रांसफर करना चाहते हैं, चाहे आप किसी वेंडर को पेमेंट कर रहे हो, चाहे आप किसी और को पैसा भेज रहे हो, अगर आप उसको इलेक्ट्रॉनिकली भेजते हैं, चाहे आप किसी तरीके से भी भेजें, आप एनईएफटी करें, आरटीजीएस करें, आप यूपीआई के थ्रू करें, वो सबके सब एक जो कॉमन टर्म जिसके अंदर एक अम्ब्रेला के अंदर आता है, उस अम्ब्रेला का नाम है ईएफटी, इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। अब एक और चीज आपने कभी कभार चेक के बारे में सुना होगा या चेक देखा होगा, और हम सब तो बैंकर हैं, हम समझते ही हैं कि ये चीज टर्म क्या होता है। एमआईसीआर का आपने नाम सुना होगा। एमआईसीआर होता है मैग्नेटिक इन कैरेक्टर रिकॉग्निशन। इसका यूज क्या है, कैसे यूज हुआ, कैसे एक चेक ट्रंकेशन सिस्टम में यूज आया, उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। अब बैंकनेट एंड स्विफ्ट, स्विफ्ट के बारे में आपको पता है, वो मैसेजिंग सर्विस जो हमें अलाउ करती है इंटरनेशनल फंड ट्रांसफर के लिए, जो हमें मैसेज भेजना अलाउ करती है, उसको हम स्विफ्ट बोलते हैं। ये इंडिया में 1991 में इंट्रोड्यूस हुआ था। 1991 में जो एलपीजी रिफॉर्म्स हुए थे, जब इंडिया ओपन अप हुआ था, जब इंडिया का मार्केट ओपन अप हुआ था पूरे वर्ल्ड के लिए, तब ये सारे रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए गए थे, सो that बाहर की कंपनीज यहाँ इंडिया में इजीली आ पाए और इंडियन कंपनीज बाहर की कंपनीज के साथ इजीली डील कर पाए। अब data communication नेटवर्क, देखिए बैंक में आपने हम जो हमारा नॉर्मल सीबीएस ऑपरेट करते हैं, सीबीएस ऑपरेशन में क्या होता है कि हम जो बैंक से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं कि भाई किसी कस्टमर का बैलेंस देखना हुआ, उसके लिए अगर हमें पासबुक इशू करना हुई, कोई भी banking रिलेटेड ऑपरेशन करना हुआ, एफडी करना हुई, बीजी बनाना हुई, उसका एलसी बनाना हुआ, जो कुछ भी है आजकल हम अपने सीबीएस से कर लेते हैं। ये सीबीएस जैसा कि हम पिछले वीडियोस में पढ़ चुके हैं कि ओवरऑल जो हमारे बैंक का नेटवर्क है उससे कनेक्टेड होता है। जो लोकली कनेक्टेड है वो लैन के थ्रू होते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क के थ्रू, और जो दूसरे सिटी से जो मेन सर्वर से कनेक्टेड है वो वैन के थ्रू होते हैं, वाइड एरिया नेटवर्क के थ्रू। वैसे ही जो data communication नेटवर्क है, ये वो नेटवर्क है जो इन सारे पीसीस को सबको एक दूसरे से कनेक्ट करता है, जो इंफॉर्मेशन इंटरचेंज है उसको अलाउ करता है। इसकी डेफिनेशन होती है distributed data communication. Basically overall distributed, सारे डिवाइसेस तो अलग-अलग लोकेशन पे है, यहां पर जो डेटा का कम्युनिकेशन अलाउ करता है वो particular network. Shared resources at a reduced cost, connection to computers located in geographically dispersed location. जैसे कि आज आपकी एक ब्रांच भोपाल में है, दूसरी ब्रांच आपकी दिल्ली में है, तीसरी ब्रांच आपकी चेन्नई में है, बट अगर एक आपका जो कस्टमर है वो कहीं नॉर्थ ईस्ट में रहता है और वो कहीं दिल्ली विजिट करता है, नॉर्थ ईस्ट की ब्रांच में उसका अकाउंट है, वो अगर दिल्ली विजिट करता है तो क्या उसको अपने अकाउंट के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, क्या उसको सर्विसेज मिल जाएंगी? ऑफकोर्स मिल जाएंगी। क्यों? क्योंकि सीबीएस इंटरकनेक्टेड है। भले ही उसका अकाउंट एक पर्टिकुलर ब्रांच में मेंटेन्ड है, लेकिन क्योंकि वो एक बैंक में मेंटेन्ड है इसलिए उसको उसकी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी अगर उसका अकाउंट आपके बैंक में है तो।
ये स्टेटमेंट का क्या मतलब है कि फॉर एग्जांपल अगर वो कस्टमर पीएनबी का है और एसबीआई का है, और अगर वो अपनी एसबीआई की पासबुक लेके पीएनबी में आता है और बोलता है कि क्या आप मुझे इसका बैलेंस बता देंगे, तो वो हम नहीं बता पाएंगे। क्यों? बिकॉज हमारे पास उनके सीबीएस का, उनके डेटा का एक्सेस नहीं है। हाँ, अगर वो पीएनबी की पासबुक लेके आता है तो हम उसको डेफिनेटली बता सकते हैं। इसमें भी कई जगह ऐसा भी होता है कि कुछ बैंक्स जो आरआरबीज, रीजनल रूरल बैंक्स होते हैं, वो किसी एक मदर बैंक के अंडर आते हैं। अगर वो उस बैंक की पासबुक हमारे पास लेके आता है, भले ही वो पीएनबी के अंडर आता हो, तो हो सकता है हम उसको बैलेंस नहीं बता पाए क्योंकि वो सीबीएस इंटरलिंक नहीं है। तो ये डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा नेटवर्क जो data communication है, ये हमें अलाउ करता है कि ओवरऑल ज्योग्राफिकली डिस्पर्स्ड लोकेशन में कंप्यूटर्स के बारे में इंफॉर्मेशन हमारी गैदर करके और हमारे कस्टमर्स को प्रोवाइड करने के लिए। अब इसका कम्युनिकेशन नेटवर्क के कंपोनेंट्स क्या होते हैं? मेजरली सिर्फ तीन ही कंपोनेंट होते हैं। एक होता है transmission devices and interface equipment. भाई जो भी डेटा है आप उसको ट्रांसमिट तो करना ही चाहोगे ना, तो किन डिवाइस के थ्रू ट्रांसमिट करोगे, वो ट्रांसमिशन डिवाइसेस होते हैं। ट्रांसमिशन मीडियम, किस मीडियम के थ्रू ए पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक वो जा रहा है। जैसे कि अगर इलेक्ट्रिसिटी आपके घर आती है तो जो इलेक्ट्रिसिटी के जो वायर्स हैं, जो आपका स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, बोर्ड है या फिर प्राइवेट इलेक्ट्रिसिटी कंपनी है, उन लोगों ने आपको कनेक्शन दिया हुआ है, तो उन वायर्स के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी आपके यहाँ आती है। उसी तरीके से इसका ट्रांसमिशन मीडियम एक होता है। तीसरा होता है कि ट्रांसमिशन प्रोसेसर्स, कि भाई ट्रांसमिशन रिसीव तो आपने कर लिया है, लेकिन अब उसको कन्वर्ट करके लेजिबल डेटा फॉर्मेट में जिसको कंप्यूटर समझ पाए, उसको कन्वर्जन का काम इन ट्रांसमिशन प्रोसेसर्स का होता है। अब इंटरफेस इक्विपमेंट, हम इंडिविजुअल एक एक कंपोनेंट को समझ लेते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस जो ट्रांसमिशन होता है वो हमेशा ध्यान रखिएगा, उसके कारण क्या होता है कि डिटेरियोरेट हो जाती है क्वालिटी। आप खुद अपने घर पे एक छोटा सा एग्जांपल देख सकते हैं। अगर कभी हम वाईफाई चलाते हैं, वाईफाई यूज करते हैं हमारे घर में, तो जो राउटर हमारा रहता है उसके पास हमें बहुत अच्छा स्पीड मिलती है, बहुत अच्छा नेटवर्क मिलता है। लेकिन एक कमरे, दो कमरे, तीन कमरे छोड़ के जब एक सर्टेन डिस्टेंस हो जाता है तो वो स्पीड और वो नेटवर्क की क्वालिटी गिर जाती है। यही सिमिलर हमारे डेटा ट्रांसमिशन में भी होता है, क्योंकि उनका कंसेप्ट तो सेम है, यहाँ ये छोटे लेवल पे हो रहा है, वहां वो बड़े लेवल पे हो रहा है। तो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन के कारण क्या होता है, डेटा एटेन्यूएशन होता है एंड डेटा डिटेरियोरेशन होता है डेटा क्वालिटी का डिजिटल फॉर्मेट में। तो इसका बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन है कि डिजिटल को अपन एनालॉग में कन्वर्ट कर देते हैं। Digital signals are converted to analogue signals. Analogue की ये क्वालिटी होती है कि वो बहुत लंबे डिस्टेंस तक भी ट्रांसमिट हो जाते हैं without any loss of data. And इसको करने वाला कौन सा डिवाइस होता है, जिसका नाम हम सबने सुना है, मॉडेम, जिसका फुल फॉर्म है मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर। भाई ये दो नाम क्यों? क्योंकि एक पॉइंट पे वो ऐसे मॉड्यूलेटर एक्ट करता है और एक पॉइंट पे वो डीमॉड्यूलेटर एक्ट करता है। मॉडेम हमेशा रिसीविंग एंड पे भी होता है और सेंडिंग वाले एंड पे भी होता है। उससे क्या होता है कि जब हम सिग्नल को भेज रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में कन्वर्ट कर रहे हैं। वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे गया, दूसरे पॉइंट पे जाने के बाद अब उस एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में भी कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसके लिए कौन सा डिवाइस लगेगा, यही हमारा मॉडेम से हो जाएगा। एंड ये जो सिग्नल है कैसे ट्रांसमिट होते हैं, या तो स्टैंडर्ड फोन लाइंस जैसे कि पहले होते थे जो हम डीएसएल नेटवर्क बोलते थे, या फिर ब्रॉडबैंड लाइंस जो ऑप्टिकल फाइबर केबल आजकल डलती है, आपने देखा होगा कि 100 एमबीपीएस, 200 एमबीपीएस, 1 जीबीपीएस, इस टाइप की जो कनेक्शन स्पीड्स हमको हमारे घर में या हमारे बैंक में मिलती है, वो कैसे मिलती है, जो ब्रॉडबैंड लाइंस होती है उनके थ्रू मिलती है हमको ये स्पीड।
अब ट्रांसमिशन का मीडियम क्या होता है भाई, किस किसके थ्रू जा रहे हैं? तो जैसे इलेक्ट्रिसिटी केबल के थ्रू जाती है, वैसे ये टेरेस्ट्रियल केबल्स के थ्रू जाते हैं। अब केबल के भी बहुत अलग-अलग टाइप होते हैं। पहले एक डिफरेंट कॉपर टाइप की केबल होती थी, अब हम सब कुछ ऑप्टिकल फाइबर में मूव कर गए हैं। और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि हम वायर्स को टोटली एलिमिनेट कर दें। जैसे इलॉन मस्क ने अपना जो एक वेंचर निकाला है स्टारलिंक करके, उसका कंसेप्ट क्या है कि सैटेलाइट के through high speed internet provide करना। गूगल ने भी प्रोजेक्ट लून करके निकाला है, तो हम उनकी ओर मूव कर रहे हैं। लेकिन करंटली जो अभी हमारे ट्रांसमिशन मीडियम है वो टेरेस्ट्रियल केबल्स होते हैं, मतलब अर्थ पे जो केबल्स बिछी हुई होती हैं वो रहती हैं। आपको ये जान के इंटरेस्टिंग लगेगा कि वर्ल्ड वाइड जो इंटरनेट है, अब आप बोलोगे कि भाई अगर इंडिया को या एशिया कॉन्टिनेंट को नॉर्थ अमेरिका से कैसे कनेक्ट किया जाता है, वो भी अंडर वाटर केबल्स के थ्रू किया जाता है। ये रहता जो ऑनलाइन हम डेटा ट्रांसमिट कर रहे हैं दैट इज ओके, ठीक है, हम कर पा रहे हैं, लेकिन बिकॉज उसकी कुछ लिमिटेशंस हैं, उसकी स्पीड की कुछ लिमिटेशंस हैं और टेक्नोलॉजी अभी उतने लेवल पे नहीं पहुंची है कि हम उसको कॉस्ट फीजिएबल, मतलब एक फीजिएबल मैनर में, इकोनॉमिकली फीजिएबल मैनर में हम कर पाए, इसलिए अभी भी टेरेस्ट्रियल केबल्स यूज होती हैं। अब इनके टाइप्स देख लेते हैं। एक ट्विस्टेड पेयर होता है जो सबसे बेसिक टाइप का टेरेस्ट्रियल केबल होती है, जिसमें दो इंसुलेटेड कॉपर वायर होते हैं। एंड इसका एडवांटेज क्या है भाई, obviously low cost and effective up to 150 metre, 150 metre तक के डिस्टेंस पे, कि भाई अगर आपको एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच को कनेक्ट करना होता, अगर आपको वो होता तो आप इस केबल को यूज कर सकते थे। दूसरी होती है कोएक्सियल केबल। इसमें क्या होता है कि कॉपर वायर तो रहता है लेकिन एक ऐसा ट्विस्टेड टाइप का रहता है, कोएक्सियल मतलब दो केबल्स ऐसे इंटरलिंक टाइप के रहती है, ऐसे डीएनए का वो बना होता है ना, उस तरीके से रहती है ये। And they are held with circular spacers. इसमें एडवांटेज हमें क्या मिला कि भाई इससे थोड़ा महंगा तो था बट स्पीड हमारी बढ़ गई, इससे थ्री टाइम्स से ऊपर हो गई, 500 एमबीपीएस हो गई। और अब जो फाइनली केबल्स यूज होती हैं, जो अब मार्केट में करंटली यूज होती हैं, जो आपके मेरे घर में हमारे बैंक में यूज होती हैं, वो होती हैं ऑप्टिकल फाइबर केबल। इसमें क्या होता है कि transfer through thin glass, plastic and light. अब भाई लाइट के थ्रू कैसे ट्रांसफर होता है? आपको ये बात पता होगा कि कंप्यूटर हमेशा जीरोस एंड वंस में डील करता है, जो बाइनरी लैंग्वेज हम बोलते हैं, कंप्यूटर उसमें ही समझता है। तो लाइट ऑफ एंड ऑन, इस चीज को वो इस तरीके से ट्रांसमिशन करते हैं कि जब लाइट ऑफ होती है तो उसको वो जीरो की तरह काउंट करेगा और जब लाइट ऑन होगी तो उसको वन की तरह काउंट करेगा। तो इस तरीके से light continuously on and off, on and off, on and off होके जो ट्रांसमिशन हो रहा होता है हमारा, उसके थ्रू ऑप्टिकल फाइबर में, ये ये जो कंसेप्ट होता है इसके थ्रू ऑप्टिकल फाइबर में ट्रांसमिशन होता है। अब देखिए इन चीजों के बारे में बहुत डिटेल में समझने की जरूरत नहीं है क्योंकि उस लेवल का एग्जाम में आता नहीं है। बट इसमें क्या होता है कि अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन होगा, कल को अगर आप कंफ्यूज हो जाओ कि भाई ज्यादा इनमें से तेज कौन सा है, तो ऑप्टिकल फाइबर कहीं आपके दिमाग में लाइट वर्ड रह जाए, लाइट की स्पीड ज्यादा होती है, उस तरीके से आप कनेक्शन निकाल के ये आंसर मार्क कर देते हो तो हमारा आंसर सही हो जाएगा और हमारा चैप्टर पढ़ने का पर्पज सॉल्व हो जाएगा। तो ये जो डेटा ट्रांसफर है हमने देख लिया, थिन ग्लास या प्लास्टिक के थ्रू हो रहा होता है और लाइट के थ्रू हो रहा होता है। इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि ये बहुत फास्ट है, रिलायबल है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस से अफेक्ट नहीं होता किसी भी तरीके के इंटरफेरेंस से। जैसे दो चार केबल एक साथ जा रही हैं तो इस पर्टिकुलर केबल के कारण ये पर्टिकुलर केबल अफेक्ट हो रही है, ऐसा इसमें नहीं होता। प्लस इसमें जो स्पीड होती है वो दो जीबीपीएस तक मिल जाती है, गीगाबिट्स पर सेकेंड तक की स्पीड मिल जाती है हमें, विच इज सिग्निफिकेंटली मोर। इसके फोर टाइम्स है, इसके फोर टाइम्स हो गया, और ये तो सॉरी ये 500 एमबीपीएस था, हाँ इसके फोर टाइम्स हो गया अप्रोक्सीमेटली, ये हो गया।
एंड ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज होता है। सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ऑब्वियसली एक्सपेंसिव है, इन दोनों से एक्सपेंसिव पड़ता है, लेकिन विद टाइम इसकी कॉस्ट लोअर होती जा रही है। ये है माइक्रोवेव सिस्टम्स। इसमें क्या होता है, हाई फ्रीक्वेंसी रेडियो सिग्नल्स होते हैं। इसमें डेटा जो होता है वो एम्पलीफाई, क्योंकि देखिए जो डेटा आपका रहेगा ना, वो अगर मान लीजिए आपके इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल भी है, अगर हम उसको एम्पलीफाई नहीं करेंगे तो उसकी रेंज बहुत कम हो जाएगी, क्योंकि 50 मीटर तक ही जा पाएगा और डेटा लॉस हो जाएगा। तो यहां पर इसको एक एम्पलीफायर के थ्रू एम्पलीफाई कर देते हैं, एम्पलीफाई करके जाता है, रिट्रांसमिट होता है, और उसके बाद एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, कि जैसे मान लीजिए यहां से ट्रांसमिट हुआ, यहां तक गया, इस पॉइंट तक ही पहुंच पाया, हमारा फाइनल गोल यहां तक पहुंचाने का था, तो इस पॉइंट पर फिर एक लगा दिया, फिर ये ट्रांसफर हुआ, फिर एक लगा दिया, फिर ये ट्रांसफर हुआ, ऐसे कर करके इसको ट्रांसमिट कर करके जो होता है वो हमारा माइक्रोवेव सिस्टम होता है। यही कंसेप्ट जो होता है, ये कंसेप्चुअली यूज कहां होता है, जो हमारी मोबाइल फोन की सिम्स होती हैं। आपने देखा होगा कि टावर्स लगे होते हैं बहुत सारी अलग अलग जगह। उन टावर्स का काम क्या है, उसी सिग्नल को रीट्रांसमिट कर देना। जब आप कनेक्ट करते हैं तो वायरलेसली वो एक पर्टिकुलर आपके घर के क्लोजेस्ट टावर से कनेक्ट होता है, वो दूसरे टायर, टावर तक वो इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट करता है, ऐसे कर करके इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट की जाती है। अब कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स, कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स क्या है, ये जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है। जियो स्टेशनरी का मतलब क्या रहता है कि भाई इसको क्लियर कर देता हूं, आपकी अर्थ है, ये अर्थ जो सन के आसपास है वहां रिवॉल्व भी हो रही है और अपने एक्सिस पर रोटेट भी हो रही है। तो एक satellite which is geosynchronous, earth के रोटेशन के ही पास वो उसके तरीके से ही वो रोटे, वो रोटेट होती रहती है। उससे क्या रहता है कि हमें इस पॉइंट से ऐसा अपीयर होता है कि ये स्टेशनरी है, ये कहीं मूव ही नहीं कर रही, बट एक्चुअल में ये भी ऐसे घूम रहा है और ये भी ऐसे घूम रही है इसी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग। ये सैटेलाइट्स का यूज करके, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स का यूज करते हैं, जिसमें ट्रांसपॉन्डर लगा देते हैं और माइक्रोवेव ट्रांसमीटर्स को अर्थ में लगा देते हैं, ट्रांसमीटर और रिसीवर को, कि भाई अर्थ पे एक कोई पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है और एक ये वाला पॉइंट है, तो इस वाले पॉइंट में जो हमारा ट्रांसमिशन था कि भाई इस पॉइंट से इसके पास गया, फिर इसने इस ट्रांसमिशन को यहां भेज दिया और इसने रिसीव कर लिया। अब आप बोलेंगे कि भाई इसको अपन यहां से डायरेक्टली भी तो भेज सकते थे, भेज सकते थे, लेकिन हो सकता है इसको इस पॉइंट तक लगाने में हमको दस हजार टावर लगते, ठीक है, और एक सैटेलाइट के थ्रू हमारा ये काम हो रहा है, तो हमारा at the end of the day ten thousand tower बनाना ज्यादा एक्सपेंसिव पड़ जाता है रादर देन सैटेलाइट को ऊपर भेजकर उससे काम लेना। So this is the future. अब जितने भी हमारे इंटरनेट कनेक्शंस रहेंगे ना, जो धीरे धीरे करके वो टोटली वायरलेसली और सैटेलाइट पे मूव हो जाएंगे। हम लोग केबल से अपना रिलाय, जो जितना भी हम रिलाई कर रहे हैं केबल्स पे, धीरे धीरे करके हम उसको फेज आउट कर देंगे। ये था ट्रांसमिशन मीडियम। अब हम फाइनली देख लेते हैं ट्रांसमिशन प्रोसेसर्स। इनका काम क्या रहता है, to counter noise and distortion. अब भाई क्योंकि ट्रांसमिशन हो रहा है, ट्रांसमिशन में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस हो सकता है, जैसा कि हमने देखा कोएक्सियल केबल है, मान लो कोई इशू आ जाता है, नॉइज आ जाता है, डेटा उतना क्लीनली पहुंचता नहीं है एक पॉइंट पे। आप खुद सोचो, आप एक डॉक्यूमेंट भेजो जिसमें लिस्ट ऑफ हंड्रेड आपके यहाँ जो सबसे एच एन आई कस्टमर्स है उनकी लिस्ट है, वो आप लिस्ट भेजो किसी दूसरी ब्रांच में कि हाँ भाई इनको आपने मार्केटिंग डिपार्टमेंट को भेजो, और इनको इनमें से नाम 30 का ही मिले, अकाउंट नंबर 15 का मिले, उसके बाद फिर और उनके जो अकाउंट का बैलेंस के डिटेल है वो 10 की ही मिले, तो ये डेटा कंप्लीटली रिडंडेंट हो गया, इस डेटा की कोई वैल्यू ही नहीं बची क्योंकि अब वो इसका कोई काम ही नहीं कर पाएंगे। तो इस तरीके का कोई नॉइज और डिस्टॉर्शन नहीं हो, इसलिए ट्रांसमिशन प्रोसेसर यूज किए जाते हैं। सिग्नल्स को क्या होता है, क्योंकि सिग्नल भाई एक पॉइंट तक ही उसके अपनी वो क्वालिटी होल्ड करता है, तो उसको बार बार रिपीट किया जाता है, तो signals are repeated through repeaters. और मैसेज स्विचेस क्या होते हैं कि sorts and forwards data to many terminals over a single communication channel. आपने देखा होगा हमारी ब्रांच में कई बार एक ऐसा डब्बा बना होता है, ऐसा एक बड़ा सा डब्बा रहता है जिसमें इस तरीके से कुछ चीजें लगी होती हैं, ऐसे ऐसे करके कुछ चीजें लगी होती हैं जिसमें बहुत सारे ऐसे छोटे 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 कनेक्शन होते हैं लैन टाइप के, उसमें बहुत सारे डिवाइसेस कनेक्ट होते हैं and then this cable keeps on goes to all the PCs, जितने भी पीसीज हमारी ब्रांच में हैं उतने पीसीज में जाता है। तो इसको हम मैसेज स्विच बोलते हैं। इनका काम ही यही होता है कि जो सारे एक बड़ा सा हब रहता है जिसमें आप कनेक्ट कर लेते हैं डिवाइसेस को एंड ये डेटा ट्रांसमिशन में हेल्प करता है। उसी तरीके से multiplexer, it enables more than one signal to be sent simultaneously over one physical channel. पहले हमने क्या देखा था भाई कि अगर ये एक है और ये एक डिवाइस है, एक और डिवाइस है, तो जब ये डेटा भेज रहा है तो हो सकता है ये रिस्पॉन्ड नहीं कर पाए, टू वे कम्युनिकेशन नहीं हो, ये नहीं हो। लेकिन अगर मल्टीप्लेक्सर हम यूज करते हैं तो वो क्या करता है, टू वे कम्युनिकेशन करता है। इसमें कोई ऐसा नहीं रहता कि ये पैकेट आएगा तभी ये भेज पाएगा, ये एक साथ साइमल्टेनियसली कम्युनिकेट कर पाते हैं। तो फोन की तरह कम्युनिकेशन होता है रादर देन वॉकी टॉकी की तरह कम्युनिकेशन होना। Front end processor, dedicated communication system that intercepts and handles communication activities for the host computer. भाई एक पर्टिकुलर डेडिकेटेड डिवाइस कि भाई एक होस्ट कंप्यूटर है, उससे एक डिवाइस लगा हुआ है, इसका काम ही यही है कि ये सब कुछ इंटरसेप्ट करेगा, उसको कंप्लीटली हैंडल करेगा, नॉइज वॉइस सब डिस्टॉर्शन क्लियर करेगा और फिर होस्ट कंप्यूटर में डेटा ट्रांसमिट करेगा। ये एक एक्सटर्नल डिवाइस होता है। आजकल तो खैर ये सब इंटरनली हो गए, मदरबोर्ड में ही लगे आते हैं या इंटरनली सीपीयू के अंदर लग जाते हैं, बट ये सारी जो डेफिनेशन है ये समझना जरूरी है क्योंकि कई बार एग्जाम में ऐसा आ जाता है कि मल्टीप्लेक्सर क्या है और उसमें आपको चार ऑप्शन दे देंगे, अगर आपने कभी सुना ही नहीं है तो फिर आप उसको आंसर कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि नाम को पढ़ के आप ये नहीं बता सकते कि यार ये एक्चुअल में इसका कंसेप्ट क्या है। जो लोग सीएसआईटी बैकग्राउंड के हैं, जिन लोगों ने अपने बैचलर्स में पढ़ा है या IT specialisation के हैं, उन लोगों के लिए चैप्टर और ये पूरा मॉड्यूल बहुत ईजी है because they deal with it on day to day basis. But general banking वालों को ये समझना जरूरी है because in term से हम normal banking module A B C बाकी सारे मॉड्यूल डी के टर्म से तो हम रोज मिलते जुलते रहते हैं, हमें पता रहता है कि हाँ भाई बी सी अपना जो वो है बैंक गारंटी है वो कुछ तो होता है, रिवॉल्विंग लेटर ऑफ क्रेडिट कुछ तो होता होगा, तो वो आपको कहीं ना कहीं से आप उसमें टिकड़म बैठा के कर लोगे आंसर, बट इसके बारे में normal day to day basis पे आपको आइडिया नहीं रहता। तो ये क्वेश्चंस को, इन कंसेप्ट को समझना बहुत जरूरी है।
अब modes of transmission, modes of transmission भी मेनली तीन टाइप के होते हैं। पहला होता है सिंप्लेक्स, ये यूनिडायरेक्शनल है कि एक ही तरफ जाता है, ये रहता है जैसे कमर्शियल रेडियो होता है आपका कि एक ही तरफ आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। दूसरा हाफ डुप्लेक्स है, ये बोथ डायरेक्शन में अलाउ करता है but one direction at a time. तो एग्जांपल क्या हो गया भाई, वॉकी टॉकी हो गया कि एक बंदा बोल रहा है तो दूसरा सिर्फ सुन सकता है, फिर दूसरा बोलेगा पहला सुनेगा। फुल डुप्लेक्स क्या होता है कि साइमल्टेनियस टू वे ट्रांसमिशन के टेलीफोन लाइन की दोनों लोग एक दूसरे पर चिल्ला सकते हैं, एक दूसरे की आवाज आ रही है, समझ में भली तब भी ना आ रहा हो लेकिन आवाज तो एटलीस्ट एक तरफ दोनों तरफ जा रही है। अब मेजर नेटवर्क इंडिया में क्या है, देखिए अब क्या हुआ, जब इंडिया में banking, अकेला बैंक ही ऐसे इंस्टीट्यूशंस नहीं है जो इन नेटवर्क्स पर रिलाई करते हैं, जितने भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हो गए, जितनी भी रेगुलेटरी बॉडीज हो गई, ये इनका भी खुद का एक नेटवर्क होता है जिसपे लोग रिलाई करते हैं फॉर ट्रांसमिशन ऑफ डेटा। तो मेजर नेटवर्क इंडिया में क्या है, सबसे पहले समझ लेते हैं कि किस कमेटी ने रिकमेंड किया। नॉर्मली हम सी रंगाराजन कमेटी को हमेशा लेते हैं, लेकिन इस केस में टी एन अनंतम अय्यर जी ने रिकमेंड किया, committee on communication networks for banks, ये 1987 में आई थी। तो दिस इज समथिंग डिफरेंट। अब मैंने आपको क्या बताया था इसके कंसेप्ट में क्वेश्चन करने में, अगर नहीं समझ में आ रहा तो रंगाराजन जी का आंसर मार्क कर लीजिए, 10 में से 6 या 7 बार आप सही हो जाएंगे। लेकिन अगर आप पढ़ सकते हैं और उसको याद रख सकते हैं तो याद रखिएगा कि ये चैप्टर डिफरेंट है, कंसेप्ट डिफरेंट है, तो इसका इंसान भी डिफरेंट है। इस तरीके से आप याद रख सकते हैं, तो आपका एटलीस्ट एक ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। बैंकनेट एंड स्विफ्ट, ये क्या है, exclusively for banks and other financial institutions है, ये और कोई यूज नहीं कर सकता कि घर पे मैं बोलूं कि यार मेरे को स्विफ्ट मैसेजिंग चालू करना है तो मैं घर पे अपना खोल लेता हूं, नहीं। अगर मैं आरबीआई से लाइसेंस्ड हूं to operate a particular NBFC या कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, तो हाँ मैं इनकी मेंबरशिप पे सब्सक्राइब कर सकता हूं या ये नेटवर्क ले सकता हूं। और पब्लिक नेटवर्क क्या है, INAS, INET, BankNet, NICNET और आरबीआई नेट। ये इंडिविजुअली क्या होते हैं ये हम आगे देखते हैं। INAS, INET और BankNet, interbank national authorisation system, ये एक नेटवर्क है जो कि प्राइवेट कंपनी मास्टरकार्ड ने ग्लोबली पूरे बैंक्स को प्रोवाइड किया है। जब भी कभी आपसे कोई पूछेंगे मास्टरकार्ड क्या है, वो कौन सी कंपनी है, तो it is not a financial company, it is a technology based company, it provides technological solutions to financial institutions. ये उनका काम है। पूरे वर्ल्ड का जो मेन नेटवर्क है वो वो लोग वो ऑपरेट करते हैं जो सारे बैंक्स को कनेक्ट करता है। Interbank network for electronic transfer, ये जो INET था ये 1991 में हुआ और ये packet switch public data technology में के थ्रू वर्क करता था। बस आपको इतना याद रखना है कि पैकेट स्विच टेक्नोलॉजी यूज करता था, ये पैकेट स्विच ही हर जगह आएगा, उसकी जगह और कोई टेक्नोलॉजी का नाम नहीं आएगा। और PSPD, इसका क्या होता है, पैकेट स्विच जो टेक्नोलॉजी है तो एक्चुअल में होता क्या है कि डेटा को फ्रेगमेंट कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल आपके पास क्या है, अगर अपन उसको विजुअल फॉर्मेट में समझे तो ये एक पीसी है, उसको इतना बड़ा चंक ऑफ डेटा भेजना है। अब इतना बड़ा चंक ऑफ डेटा अगर वो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक भेजने की कोशिश करेगा तो दिक्कत क्या होगी कि अगर कोई ट्रांसमिशन लॉस होता है, वो होता है, तो वो पूरा डेटा वाइप हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल आप याद करिए, आज से पंद्रह साल पहले अगर हमें कुछ इंटरनेट से डाउनलोड करना होता था तो हम लोग कितना परेशान होते थे। क्यों? क्योंकि भाई नेटवर्क पूरे टाइम रहता नहीं था, नेटवर्क बहुत जाता था, इंटरनेट की स्पीड बहुत स्लो होती थी। दो एमबी की फाइल डाउनलोड हो गई, one point nine nine MB download हो गई और फिर कुछ अटका, कुछ गड़बड़ हुई, ये हुआ और वो पूरा डाउनलोड वाइप ऑफ हो गया। तो एक घंटे की पूरी मेहनत बर्बाद चली गई। तो इसलिए जो ये टेक्नोलॉजी है, पैकेट स्विच टेक्नोलॉजी, ये क्या करती है, डेटा को फ्रेगमेंट कर देती है कि ये बड़ा सा डेटा है, ये बड़ा सा अगर मान लो डेटा है तो इसको ऐसे फ्रेगमेंट्स में डिवाइड कर देगी, बोलेगी कि ये है फ्रेगमेंट्स, इन फ्रेगमेंट्स में डिवाइड करके एक एक करके भेजती है, इनको एक एक करके सेंड करती है। और बीच में क्या रहता है, एक डिवाइस में बफर बना लेती है कि ये डेटा आके सबसे पहले यहां, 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 यहां स्टोर होगा, फिर यहां से आगे जाएगा। तो इससे एडवांटेज क्या होता है आपका कि अगर कल को कोई ट्रांसमिशन लॉस होता है या कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो पहली बात तो आपका बफर डेटा स्टोर्ड है, दूसरा कि आपने इतने पैकेट्स तो भेज दिए ना, आउट ऑफ अगर आपको 16 पैकेट्स भेजने थे, आपने उसमें से 14 भेज दिए, तो आपको सिर्फ दो ही पैकेट भेजना बचा। अगर आप इस टेक्नोलॉजी को यूज नहीं करते तो आपको पूरे 16 का 16 एक ब्लॉक एक बार में भेजना पड़ता। तो ये सिंपली बस पैकेट स्विच टेक्नोलॉजी होती है। बाकी डेफिनेशन आप पढ़ सकते हैं कि data fragmented into packets and stored in nodes, this allows dynamic rerouting in case of route failure and interconnection of computers of different speeds. ये इसकी ऑफिशियल डेफिनेशन है, कंसेप्ट मैंने आपको बता ही दिया है। अब इन दोनों को कंबाइन किया, जब इन दोनों को कंबाइन किया तो एक बैंकनेट फॉर्म किया जो कि 1997 में आया। ये भी मास्टर कार्ड ही ऑपरेट करता है क्योंकि ये दोनों भी मास्टर कार्ड ऑपरेट कर रहा था। तो single financial network linking all Mastercard members and data processing centre, जितने भी मास्टर कार्ड्स के लोग मेंबर हैं, चाहे उनके कार्ड के थ्रू हो या उनके टेक्नोलॉजी के थ्रू हो, उन सबको वो लिंक करता है। अब आप इमेजिन करिए कि कितने, किस लेवल का डेटा वो लोग अपने पास से स्टोर जनरेट करते होंगे और स्टोर करते होंगे और एनालाइज करते होंगे। एनआईसी एनईटी ये क्या था, 1976 में नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर जो एनआईसी ऑफ ये इंडिया में है, इन्होंने सेटअप किया था। ये क्या था, इसका मेन पर्पस क्या था कि भाई स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको कनेक्ट करना, बस इतना ही पर्पस है, इतना ही हमें याद रखने की जरूरत है इसमें। अब आरबीआई नेट, ये कम्युनिकेशन नेटवर्क क्या है, file transfer plus free format messaging, इसमें कोई लेंथ रिस्ट्रिक्शन नहीं है। ये क्या करता है, जितने भी हम, मतलब बेसिकली जो आरबीआई के अंडर जो मेंबर इंस्टीट्यूशन है उनको कनेक्ट करता है और उनको फाइल ट्रांसफर भी अलाउ करता है और फ्री फॉर्मेट मैसेजिंग की भाई कोई भी डेटा उनको ट्रांसमिट करना हो, कोई भी मैसेज भेजना हो, वो भी अलाउ करता है। इसमें सिर्फ दो ही चीजें याद करने की जरूरत है, एक है कि एक्स ट्वेंटी फाइव स्विच होता है और यूनिक्स सर्वर यूज होते हैं। जितने भी सी एस I T वाले लोग होंगे वो तो ये नॉर्मली बाय डिफॉल्ट ही समझेंगे कि यार यूनिक्स के ही सर्वर यूज होते हैं हर जगह, लेकिन जो नॉन IT background के उनके लिए बता रहा हूं कि यूनिक्स के सर्वर यहां पर यूज होते हैं। अब इन्फिनेट, ये रिकमेंड किसने किया, फिर डिफरेंट इंसान ने। पहले हमने टी एन अनंत, अब जो अय्यर जी थे उन्होंने रिकमेंड की थी, जो कम्युनिकेशन नेटवर्क वाले था। ये इन्फिनेट था, ये सराफ कमेटी ने रिकमेंड की थी। इन्होंने क्या बोला कि भाई country wide data communication network banks के लिए होना चाहिए। तो इसके लिए जो कम्युनिकेशन नेटवर्क इन्होंने एस्टैब्लिश किया, ये मैनेज कौन करता है, आरबीआई की सब्सिडरी है IFTAS, ये करता है। और इसकी टेक्नोलॉजी क्या है? Very small aperture terminals, VSAT. पहले वीसैट यूज होता था, ये जो टेक्नोलॉजी थी कि छोटे-छोटे ऐसे सैटेलाइट्स बना दिए बैंक्स के ऊपर और ये कम्युनिकेट कर रहे हैं, एक बड़े सैटेलाइट से कम्युनिकेट कर रहे हैं, वो ये डेटा फिर ट्रांसमिट कर रहा है कि ये वाला डेटा इनके पास जा रहा है और फिर ये वाला डेटा ये यहाँ ट्रांसमिट हो रहा है, दूसरी जगह ट्रांसमिट हो रहा है। बट अब क्या हो गया है, अभी आरएफ इसके थ्रू होता है। आपने भी देखा होगा पुरानी जितनी भी ब्रांच थी उनमें वीसैट लगा था, नई सारी ब्रांच में आरएफ रेडियो फ्रीक्वेंसी ये वाली टेक्नोलॉजी अब लगती है, अब वीसैट यूज नहीं होता है। ये यूजुअली हमारा बैकअप सर्वर होता है, बैकअप नेटवर्क होता है। क्या होता है कि अगर मान लीजिए आपके कोई भी प्रॉब्लम के कारण कोई लाइन आपकी इंटरप्ट हो जाती है, आपके बैंक से सर्वर चला जाता है, वर्क नहीं कर रहा होता है, तो वो ऑटोमेटिकली जो उसका स्विच होता है वो उस पर देख रहा था कि भाई इसमें से डेटा आ नहीं रहा है, तो ऑटोमेटिकली वो कुछ टाइम बाद इस पर स्विच कर देता है, अपने वीसैट या आरएफ पे स्विच कर लेता है, जिससे कि banking ऑपरेशंस डिस्टर्ब ना हो। अब इसका एवोल्यूशन क्या था भाई, जो एमआईसीआर कोड आया था, जो चेक ट्रंकेशन सिस्टम की, चेक में एक ऐसा कोड जो पूरी इंफॉर्मेशन रखे उस ब्रांच की, उस बैंक की, वो 1954 में आ गया था। हमारे आने में बहुत टाइम लगा था, लेकिन आप खुद इमेजिन करिए हम आजाद हुए उसके मुश्किल से सात साल बाद वो सिस्टम आ चुका था। फर्स्ट ऑटोमेटिक क्लियरिंग हाउस है ये 1972 में आया। ये इंडिया की बात नहीं कर रहा हूं, ये वर्ल्ड वाइड की बात कर रहा हूं। वैसे स्विफ्ट, स्विफ्ट क्या चीज थी भाई? स्विफ्ट हमारे society for world wide interbank financial telecommunication, ये एक था। ये एक, एक ऐसी संस्था है, एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो वर्ल्ड वाइड बैंक्स को कनेक्ट करता है और इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन में मैसेजिंग में उनकी हेल्प करता है। इसका ऑब्जेक्टिव है unified international transaction processing and transmission system, और इसका हेडक्वार्टर्स है ब्रसेल्स बेल्जियम में। बेल्जियन चॉकलेट्स बहुत फेमस होती हैं, कभी जाएं तो खा के जरूर आइएगा। And it is owned by member banks and financial institutions. जो भी रेगुलेटरी बॉडीज हैं, जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, वो पर्टिकुलरली उसको ओन करते हैं, वो उसके स्टेक होल्डर हैं। अब मैसेज ट्रांसमिशन सिस्टम्स का की पॉइंट क्या होता है भाई? एक तो 24/7 ऑपरेशनल होना चाहिए, क्योंकि भाई हम लोग यहाँ हमारा जो स्टैंडर्ड टाइम है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, उसके हिसाब से हम ऑपरेट कर रहे हैं। लेकिन मान लो कोई यूएस में हमसे 12 आवर्स पीछे है, 12 आवर्स आगे, तो उस इंसान को जो टाइम लगेगा या वो रहेगा या उसको जो हैंडल करेगा, ऐसा तो नहीं कि जब हम सो रहे हैं तो वो काम नहीं करेंगे, वो लोग भी काम करेंगे। तो 24/7 ऑपरेशन होना चाहिए, ट्रांसमिशन इमीडिएट होना चाहिए, उसमें कोई डिले नहीं होना चाहिए, एक्नॉलेजमेंट आना चाहिए कि भाई आपको जैसे ब्लूटिक आता है ना व्हाट्सएप में, ऐसे इन लोगों के पास भी एक्नॉलेजमेंट आना चाहिए कि ये, ये ट्रांसमिशन डिलीवर हो गया है। इट, उसकी एबिलिटी होनी चाहिए कि इंस्टेंटली पेमेंट स्टॉप करने की, कि फॉर एग्जांपल आपने कोई पेमेंट इंटरनेशनली चालू किया, आपको पता चला कि नहीं यार ये पेमेंट नहीं करना था, तो अब ऐसा तो नहीं है ना कि यार अब तो प्लेन निकल गया, अब तो कुछ हो ही नहीं सकता। नहीं, आप कोई भी मेंबर बैंक वो एक मैसेज करके उस पेमेंट को रुकवा सकता है। अब जो ऑटोमेटिक क्लियरिंग सिस्टम्स थे, क्लियरिंग हाउसेस क्या होते हैं कि भाई जो भी आपके एनईएफटी, आरटीजीएस ट्रांसमिशन हो रहा है, जो हमारे चेक के थ्रू ट्रांजैक्शन हो रहा है, उसका कुछ क्लियरिंग सेंटर्स होते हैं। उनका काम ये होता है कि उनको वेरीफाई करना जो भी चीजें हमने रिसीव की हुई हैं, दोनों बैलेंस चेक करना कि हाँ भाई ये आपने बैलेंस भेजा था, ये बैलेंस आ चुका है, ये वाला पर्टिकुलर अमाउंट हम ट्रांसमिट कर सकते हैं, और फाइनली उसको ट्रांसमिट कर देना।
इसका एस्टैब्लिशमेंट 1970 में हुआ था एंड इसका ये रिस्पॉन्सिबल है international fund transfer, maximum international fund transfer इसके थ्रू होते हैं। एंड इसका डायरेक्ट, क्योंकि स्विफ्ट एक इंटरनेशनल वही बॉडी है जो मैसेजिंग अलाउ करती है, तो इसका डायरेक्ट कनेक्शन है उसके साथ। और जो clearing house automated payment system, ये चिप्स और चैप्स ऐसे आते हैं ये वाले, इसमें एडवांटेज क्या है, एक तो सेम डे सेटलमेंट होता है, ऑलमोस्ट इंस्टेंटेनियस सर्विस होती है, and payment is guaranteed on receipt and can not be recalled. भाई अगर एक बार पेमेंट हो गया ना, फिर उसको रिकॉल नहीं कर सकते आपके, कोई बंदा ये नहीं बोल सकता कि नहीं नहीं यार अब मेरा मूड चेंज हो गया, मुझे पैसा वापस चाहिए, तो रिकॉल हो जाएगा। मांग सकता है लेकिन सामने वाले को ट्रांसमिट करना पड़ेगा, अपना मैंडेट देना पड़ेगा। अब एक होता है clearing house automated transfer system, ये हो गया चिप, चैप्स और चैट्स, ये आप उससे रख सकते हैं। Inter bank fund transfer facilities in Hong Kong, H आ रहा है ना, तो इसको आप ऐसे देख लीजिए कि हांगकांग हो गया ये। Validation of entries before transmission, जब आप कर रहे होते हैं तो उनका वैलिडेशन होता है कि हाँ भाई ये आपने जो अकाउंट नंबर डाला है ये सही है, उनका जो भी आईएफएससी से रिलेटेड रहता होगा टाइप का कोड रहता होगा, ये आपने डाला है ये सही है। एंड दूसरा एडवांटेज ये कि पीओएस जो पॉइंट ऑफ सेल होता है, जो आपके क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड के ट्रांजैक्शन भी यहाँ सपोर्ट होते हैं। उसके बाद कुछ फंड ट्रांसफर सिस्टम है, जैसे कि हो गया फेड वायर और बैंक वायर, इस तरीके के कुछ सिस्टम्स हमारे पास अवेलेबल हैं। अब देखते हैं जो पेमेंट सर्विसेज थी वो इंडिया में कब कब लॉन्च हुई और उनका कौन कौन ऑपरेट करता है। जो इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर था वो 1997 में लॉन्च हुआ एंड उसको आरबीआई ऑपरेट करता है। आरटीजीएस जो रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट होता है, हम लोग कई बार पढ़ चुके हैं, आगे भी पढ़ेंगे, ये 2004 में लॉन्च हुआ। एनईएफटी उसके बाद लॉन्च हुआ अब 2005 में। NECS national electronic clearing centre जो रहते हैं, ये वाली सर्विस हो गई, ये सर्विस 2008 में लॉन्च हुई। क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड थे, ये 2009 में बैंक्स के पास आए, तब ये इनकी लॉन्चिंग हुई। उसके बाद पीपीआई जो हमारा प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, जो हमारे कार्ड्स हो गए या वॉलेट्स हो गए वो होते हैं, वो 2009 में आया और इनको ऑपरेट करते हैं पीपीआई ऑपरेटर, जैसे कि क्रेडिट डेबिट कार्ड को बैंक्स ऑपरेट करते हैं। आईएमपीएस जो इमीडिएट पेमेंट सिस्टम जो हमारा रहता है वो हमारा 2010 में एनपीसीआई के थ्रू ऑपरेट होता है, जैसे कि यूपीआई भी हो गया वो इनके थ्रू होता है, तो एनपीसीआई के थ्रू ऑपरेट होता है। नैच जो हमारा, जो हम क्लियरिंग बोलते हैं कि नैच ऑटोमेटिक, वो हम जो क्लियरिंग करते हैं, जैसे कोई आपने लोन लिया, आपने एसबीआई से लोन लिया और आपका अकाउंट पीएनबी में, तो आप नैच मैंडेट दे देते हैं कि हाँ भाई इस पर्टिकुलर डेट को इतना अमाउंट मेरे खाते से काट लिया जाए और उस बैंक में चला जाया करे। इसकी लॉन्च डेट 2011 में हुई और इसको भी एनपीसीआई करता है। जो सीटीएस हो गया, चेक ट्रंकेशन, ट्रंकेशन सिस्टम हो गया आपका, वो वाला भी 2011 में आया, एनपीसीआई करता है। आपका आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, जो आधार कार्ड से अंगूठा लगा के पैसा निकालना और डालना वो होता है, वो 2016 में आया, उसको भी एनपीसीआई करता है। यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस जो होता है उसको भी एनपीसीआई करता है। एनईटीसी और भारत बिल पेमेंट सिस्टम हो गया, ये 2016 और 17 में आया और उनको भी एनपीसीआई ही करता है। तो जितने भी modern ways of transferring money है उनको एनपीसीआई देखता है। यही पर्टिकुलर एक जो डिपार्टमेंट है जो आरबीआई के अंडर आता है, एक इंस्टीट्यूशन जो हो गया, वो पर्टिकुलर ये सारे मॉडर्न चीजों को देखता है। और जितनी भी पुरानी चीजें हैं उनको कौन देखता है, उनको आरबीआई देखता है। ये है।
अब इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम थे, ये 1995 में आरबीआई ने इंट्रोड्यूस किए और इनका ऑब्जेक्टिव क्या था? Alternative method of effecting bulk and repetitive payment transaction. कि भाई अगर मान लो बल्क ट्रांजैक्शन कौन कौन से होते हैं, जैसे सैलरी भेजना हो, अगर कोई, जैसे आप अगर मान लो जिस भी बैंक में हो, बैंक आप, आपके साथ हजारों एम्प्लॉइज हैं, उनकी सैलरी एक पर्टिकुलर दिन को आ जाती है, कैसे आती है? वो इनके थ्रू आती है, ये तरीके। वैसे ही प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन जो होते हैं वो अपनी सैलरी भेजते हैं, कैसे आती है? इसके थ्रू आती है। दूसरा, इसमें उल्टा भी हो सकता है जो कि हम आगे देखेंगे। इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट क्लियरिंग जो होती है उसमें क्या होता है, single debit and multiple credits, जैसे कि सैलरी अकाउंट्स में होता है कि एक बड़ा अकाउंट को डेबिट करेंगे, उन सारे अकाउंट्स को क्रेडिट करेंगे। Electronic debit clearing, multiple debits and single credit, ये कब होता है? लोन रीपेमेंट हो गया आपका, कोई भी बिल पेमेंट हो गया आपका, उस केस में होता है कि भाई बहुत सारे अकाउंट है उसमें मल्टीपल डेबिट हो रहे हैं और एक जो पूल अकाउंट होगा उसमें वो पैसा क्रेडिट हो जाएगा। एनईएफटी बहुत बार हमने पहले भी पढ़ा है, एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं हम लोग। 2005 में इंट्रोड्यूस किया गया। इसका कवरेज क्या है? सिर्फ नेटवर्क ब्रांचेस जो बैंक की है वो, इसमें कोई अपर लिमिट नहीं है ट्रांजैक्शन की, लोअर लिमिट भी नहीं है। डेटा प्रोसेसिंग सेंटर इनका क्या है? नेशनल क्लियरिंग सेल, ये पूरा डेटा प्रोसेस करता है। और सेटलमेंट कैसे होता है? 48 हाफ आवर बैचेस में होता है एवरी डे, हर आधे आधे घंटे के बैच में, मतलब पूरे पूल हो जाते हैं फिर उसका सेटलमेंट होगा, फिर आधे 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 घंटे के बैच में पूल हो जाते हैं फिर सेटलमेंट होगा। And this is available 24/7 for all 365 days या 366 डिपेंडिंग ऑन कौन सा साल है। एनईएफटी इसमें और चीजें, इसमें ही एक आरटीजीएस होता है, इसका ये नहीं है, टाइटल से वो नहीं है, आरटीजीएस इसका मेन है, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। इसमें क्या होता है कि payment continuous real time basis में होते हैं एंड जो सेटलमेंट सेटलिंग एजेंट सेटलमेंट एजेंट होता है वो है हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। बस इसमें क्या कवीट है कि भाई 24/7 तो है, 365 डेज भी है, सब कुछ है, बट आपका 2 लाख मिनिमम अमाउंट होता है, 2 लाख एंड अबव। तो जो बड़े बड़े जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, जैसे एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ने दूसरे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को 1000 करोड़ भेजे तो वो इसके थ्रू भेजता है उनको, एंड मैक्सिमम की ऑफकोर्स कोई लिमिट नहीं है। अब जब मैं नो लिमिट कहता हूं तो नो लिमिट आप ये समझिए कि नो लिमिट में इस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी की बात कर रहा हूं। आपका बैंक इस पर डेफिनेटली लिमिटेशंस लगा सकता है, आपको बोल सकता है कि एक दिन में अगर आप ट्रांसफर करना चाहें तो आप 10 लाख से ज्यादा नहीं कर सकते, अगर आपने इमीडिएटली अकाउंट बनाया तो 24 आवर्स तक आप 1 लाख से ज्यादा कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते। आप अगर वैसे भी मैक्सिमम ट्रांजैक्शन करना चाहे तो आप 1 सीआर से ऊपर का ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते उसमें आपको बैंक, क्योंकि ये bank to bank different rules defined है। एक रिस्क एपेटाइट देखते हुए कि एक नॉर्मल कस्टमर इससे ऊपर करता है तो सस्पिशियस ट्रांजैक्शन में आ जाता है, तो इसीलिए बैंक इसमें लिमिट लगा सकता है, लेकिन टेक्नोलॉजी की कोई लिमिट नहीं है, ना एनईएफटी की ना आरटीजीएस की, कि अगर बैंक अलाउ करे तो आप कितना भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अब चेक ट्रंकेशन सिस्टम, जो अब मैं बोला था ना एमआईसीआर का हम एंड में पढ़ेंगे, एक एमआईसीआर कोड होता है, कोड होता है। ये कोड क्या बताता है, आपकी ब्रांच कौन सी है, उससे पहले आपका बैंक कौन सा है, ब्रांच कौन सी है, पैसा कहां जाना है, इस तरीके का डेटा पूरा स्टोर्ड होता है MICR code में। तो ये कोड क्या रहता है, ये कोड हमारे चेक के नीचे लिखा होता है। जो चेक का आपका नंबर होता है ना चेक के नीचे, जैसे आपका ये चेक हो गया, ये आपका भाई बड़ा सा चेक है, इस पे यहाँ पर अगर हम देखें तो एक ऐसा स्ट्रिप नहीं रहती लेकिन ये रहता है। तो यहाँ पर आपका एक चेक का वो लिखा होता है, नंबर लिखा होता है, और यहाँ उसके बाद जो कोड लिखा होता है वो MICR code होता है। तो ये वाला कोड को, ये इसके यूज का होता है चेक ट्रंकेशन सिस्टम में होता है। चेक ट्रंकेट, चेक को क्या करते हैं, बेसिकली उसकी फोटो भेजते हैं, स्कैन कर देते हैं। कैसा डिवाइस रहता है उसमें आप चेक डालो तो ऐसे घूम के आ जाता है वो, उसमें उसकी फोटो ले ली जाती है, स्कैन हो जाता है। उसको स्कैन करके हम लोग हमारे क्लियरिंग सेंटर में उसकी फोटो भेज देते हैं। फिजिकल कॉपी ब्रांच ही रिटेन कर लेता है अपने पास। वो कॉपी जब क्लियरिंग सेंटर में जाती है तो वो क्लियरिंग सेंटर वहां तीन चार चीजें चेक करता है। क्या कि भाई अगर मान लो कोई बाहर का चेक आया हुआ है कि HDFC वाले ने चेक दिया है PNB के अकाउंट में लगने के लिए, तो ये वाला जो चेक रहेगा जब स्कैन होके जाएगा तो पीछे जाएगा और वो बंदा उसको आगे फॉरवर्ड कर देगा। जो क्लियरिंग सेंटर में HDFC के बैठे होंगे उनके पास वो चेक की फोटो आएगी, वो दो तीन चीजें चेक करेंगे, क्या इस बंदे के अकाउंट में पैसा है, दूसरा क्या इसका सिग्नेचर मैच हो रहा है, तीसरा क्या ये चेक में बाकी सारी चीजें सही हैं, क्या ये इंस्ट्रूमेंट को क्लियर किया जा सकता है। ये करने के बाद उस चेक को वो क्लियर कर देंगे। तो ये होता है। पहले क्या होता है, पहले ये होता था कि आपको इंडिविजुअली चेक्स ले जा ले जाके देने पड़ते थे कि HDFC bank में जाओगे तो आप चेक कलेक्ट किए, आपके पास 10 चेक आए SBI के, 10 आए HDFC के, 5 आए एक्सिस के, तो आप सबके क्लियरिंग सेंटर में जा जाके वो चेक दोगे। लेकिन जब से चेक ट्रंकेशन सिस्टम आ गया है उसके बाद से अब ये बहुत ईज हो गया है, अब ऐसा कोई दिक्कत नहीं होती। अब आपके पास सिर्फ ये डेटा रहता है, आपके पास एक डिवाइस होना चाहिए, आप RBI में आपका MICR registered होना चाहिए, that is it. Now you can do this scanning at your own branch itself. ये वाले पर्टिकुलर वीडियो में हमने जितने भी EFT जो वो रहते हैं, जितना भी data communication होता है, EFT के टाइप्स होते हैं, कितने डिफरेंट टाइप का इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर होता है, वो समझा। इस पर्टिकुलर चैप्टर का मेन यूज ये है कि इन जो भी टर्मिनोलॉजीज हैं उसके बारे में आपको पता चल जाए, जैसे कि कल को आए तो आप एकदम डरे नहीं, आप उनको देख के ये नहीं सोचे कि यार ये तो मैंने कभी सुना ही नहीं था। जब ये सारे कंसेप्ट आपको कहीं ना कहीं पता है, लेकिन ये जो टेक्नोलॉजी टेक्निकल जार्गन होता है ना, वो आपको पता चल गया है। तो अब I hope कि ये जब आप वीडियो देखेंगे, चैप्टर को पढ़ेंगे, इसके नोट्स देखेंगे, तो आप इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन सही करके आएंगे। अगर आप इसी तरीके से हमारे और वीडियो देखना चाहते हैं तो आप www.magnetbrains.com पे जा सकते हैं, जहां पर जाके जितने भी डिफरेंट टॉपिक्स हमारे हैं वो लेफ्ट तरफ आ जाएंगे, उनको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं कि आप जो भी वीडियो देखना चाहें। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप सबसे नीचे JAIIB CIB आप उस पर क्लिक करते हैं, उस पर क्लिक करेंगे तो एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। इसमें डिपेंडिंग ऑन आपका कौन सा पैक है, किस पे आपने सब्सक्राइब किया हुआ है, आप उस पर क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करके सारे जितने भी आपके वीडियोस हैं वो सब मॉड्यूल वाइज, टॉपिक वाइज सबके सब सेगमेंटेड हैं। आप उस पर जाके सीधे क्लिक करके डायरेक्टली अपना वीडियो देखना चालू कर सकते हैं। यूट्यूब में कई बार क्या होता है कि there is such a sea of data available कि आप जब उसको सर्च करते हैं तो आपको आप जो एग्जैक्ट वीडियो देखना चाहते हैं वो आपको नहीं मिलता, लेकिन यहां पर जाके आप डायरेक्टली उस वीडियो पे क्लिक करके उसको पूरे पेपर वाइज आप उसको देख सकते हैं। जब आप फॉर एग्जाम्पल आप JAIIB पे क्लिक करेंगे तो एक ऐसा पेज को ओपन हो जाएगा। ये पेज आपको बता देगा कि हमारे कोर्स के क्या क्या ऑफरिंग है एंड इसको ही नीचे स्क्रॉल करके तीनों पेपर्स के नाम आ जाएंगे जिन पे आप क्लिक करके उनके टॉपिक मॉड्यूल वाइज आप टॉपिक पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। अगर आप for example principle and practices of banking के किसी वीडियो पे क्लिक करेंगे तो एक बहुत ही स्मार्ट लड़की की फोटो आपके सामने आ जाएगी जो आपको इसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दे देगा। तो आप ये इन्फॉर्मेशन देखें, जो भी आपको कुछ लगता है, आपको लगता है कि और कुछ हमें इंप्रूव करना चाहिए और कुछ करना चाहिए, तो आप यहाँ कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं कि हम और क्या इंप्रूव करें और क्या चीजें इंक्लूड करें। इसी तरीके से बाकी कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम, कोई भी एग्जाम जिसकी अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं, आपके आसपास वाले साथ वाले प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो Magnet Brains उसकी कंप्लीटली 100% फ्री वो प्रोवाइड करता है, डेट आपके जो जितने भी वीडियोस हो गए प्रोवाइड करता है। सबसे बड़ा एडवांटेज जो Magnet Brains का है वो ये है कि क्योंकि जितनी भी चीजें वो फ्री प्रोवाइड कर रहा है तो ऑब्वियसली आपको फ्री में तो मिल ही रही है, लेकिन कहीं भी क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज नहीं हो रहा है। आप किसी भी पेड कोचिंग का मटेरियल उठा के देख लीजिए और हमारा मटेरियल उठा के देख लीजिए, आपको डिफरेंस अपने आप समझ में आ जाएगा। बैंक हो गया, एसएससी हो गया, आरआरबी हो गया, किसी भी और डिफरेंट टाइप के एग्जाम है, आप उन सारी चीजों को जाके यहाँ चेकआउट कर सकते हैं। Thank you for watching this video. I will see you in the next video.